नमस्कार दोस्तों, स्वागत है CP Smart Classes में। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं UPPCL Office assistant का जो एग्ज़ाम हुआ है, एग्ज़ाम हुआ था बाईस नौ को, बाईस सितंबर को और उनतीस सितंबर को। इस एग्ज़ाम के बाद इसकी आंसर की आ चुकी है। आंसर की के बाद का कट ऑफ क्या होगा, इसके बारे में हम यहाँ पे चर्चा करने जा रहे हैं। जो कट ऑफ है ये आंसर की के बाद का कट ऑफ है और आंसर की के बाद आप कट ऑफ निकल गया है। आप लोग अपने आंसर शीट के बाद मिला चुके हैं कितने मार्क्स आपके आ रहे हैं। आप कट ऑफ देख लीजिए, आपके सिलेक्ट होने की पॉसिबिलिटी जो है आपको क्लियर हो जाएगी। आप टाइपिंग टेस्ट शुरू कर सकते हैं इसके बेस पर और इसी के बेस पे आप लोग जो है जो भी आपको लिए टाइपिंग टेस्ट के लिए टाइम मिला हुआ है उसमें अच्छी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो पूरी चीज़ें इसमें डिस्कस की जाएंगी दोस्तों। सबसे पहले तो मैं आपको इसमें बता दूं कि इसमें कंप्यूटर के कंप्यूटर के फिफ्टी, फिफ्टी क्वेश्चंस थे, जिसमें से ये केवल क्वालिफाइंग था, क्वालिफाइंग था, ये केवल क्वालिफाइंग नेचर का था और इसमें क्वालिफाइंग में केवल बीस नंबर आपको लाने थे। कंप्यूटर में केवल बीस नंबर आपको क्वालिफाइंग में लाने थे और इसमें हो सकता है नॉर्मलाइजेशन का रूल लग जाए, क्योंकि कंप्यूटर का पेपर आसान नहीं था, तो इसलिए कंप्यूटर के पेपर में नॉर्मलाइजेशन का रूल लग सकता है, जिससे आपके आप क्वालिफाई कर जाएं। क्वालिफाई करने के बाद आपको क्या करना था, क्वालिफाई करने के बाद आपके पास जीएस में पच्चीस क्वेश्चन, रीजनिंग के फोर्टी फाइव क्वेश्चन आए थे, हिंदी sixty five, English sixty five, total two hundred question का ये एग्ज़ाम था। टू हंड्रेड टोटल क्वेश्चन थे और इतने ही मार्क्स थे इसमें। और जो निगेटिव मार्किंग थी, निगेटिव मार्किंग थी इसमें वन बाई फोर की निगेटिव मार्किंग थी। वन बाई फोर मतलब कि अगर आपका चार क्वेश्चन आप गलत करते हैं तो आपका एक सही उत्तर भी उसके साथ साथ काट दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इसमें जो वैकेंसीज थी वो दो तरह की वैकेंसीज थी। वैकेंसीज के बारे में आपको बता देना चाहता हूँ थोड़ा सा, आप देख लीजिए इसको। ये जो वैकेंसी थी आशुलिपिक ग्रेड थ्री की थी, स्टेनोग्राफर ग्रेड थ्री, रिक्तियों की संख्या दो सौ सत्ताईस थी और कार्यालय सहायक ऑफिस असिस्टेंट की बाईस सौ उनतीस थी, बाईस सौ उनतीस, बाईस सौ छियानवे, सॉरी बाईस सौ छियानवे इसकी थी, प्लस दो सौ सत्ताईस थी आशुलिपिक की। तो ये टोटल जो पोस्ट होती हैं, अब होती हैं ये टोटल पोस्ट बाईस सौ छियानवे, बाईस सौ छियानवे पोस्ट के लिए एग्जाम हुआ है। और इसमें जो टाइप टेस्ट के लिए कैंडिडेट को बुलाए जाएंगे तो जितनी पोस्ट है इसके पाँच गुना, फाइव टाइम्स, फाइव टाइम्स कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा एग्ज़ाम के लिए, टाइप टेस्ट के लिए। तो कितनी पोस्ट हो गई टोटल? बाईस सौ छियानबे पोस्ट हैं, इंटू फाइव आप कर दीजिए, ये आ गया टोटल ग्यारह हज़ार चार सौ अस्सी लोगों को टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। अब टाइपिंग के लिए जब इतने लोगों को बुलाया जाएगा तो इसके बेस पर ही मेरिट आएगी आपकी, क्योंकि आंसर की आ चुकी है। इसके लिए मैंने वन थाउजेंड प्लस कैंडिडेट का सर्वे किया है, उनसे बात की है और उनसे पता चला है कि उनके कितने मार्क्स आ रहे हैं, उन्होंने आंसर की कितनी देखी है। तो सर्वे के बाद जो कट ऑफ आ रहा है उसके बारे में हम आपको बताएंगे अभी। तो सर्वे के बाद जो कट ऑफ आ रहा है, कट ऑफ क्लियर करने के बाद जिनका अगर आपका कट ऑफ क्लियर हो रहा है तो आपको क्या करना है, आपको हिंदी टाइपिंग इसमें मांगी गई है और हिंदी टाइपिंग इतनी आसान नहीं होती है कि आप इतनी जल्दी उसकी प्रैक्टिस कर सकें। तीस वर्ड पर मिनट मांगा गया है, थर्टी वर्ड पर मिनट मांगा गया है हिंदी टाइपिंग, और thirty five word per minute English typing मांगा गया है। और इसके लिए आपको पाँच मिनट का टाइम मिलेगा, फाइव मिनट्स का टाइम मिलेगा, उसमें आपको ये इतनी की स्पीड लेके आनी है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं थोड़ा सा कि कट ऑफ के बारे में, कट ऑफ कितना जाने वाला है। और उससे पहले हम थोड़ा सा आपको दिखा देना चाहते हैं इसमें कि जो ये एज दिया था इक्कीस वर्ष और चालीस वर्ष दिया था, न्यूनतम इक्कीस वर्ष और मैक्सिमम एज चालीस वर्ष मांगी गई थी। ठीक है ये दोस्तों, कट ऑफ के बारे में बात करते हैं, कट ऑफ कितना जाएगा, कितने मार्क्स आपके आने चाहिए। तो जनरल कैटेगरी की जहाँ तक हम बात करेंगे दोस्तों, जनरल कैटेगरी में जो कट ऑफ जाएगा वो जहाँ तक मेरे सर्वे का अनुमान बता रहा है कि इसमें कट ऑफ जाएगा एक सौ सात। एक सौ सात कट ऑफ क्यों जाएगा, इसके रीजन भी मैं आपको भी बताऊंगा। और एक सौ सात के बाद ओबीसी का कट ऑफ कितना जाएगा, ओबीसी का कट ऑफ एक सौ एक जाने की संभावना है और एससी का कट ऑफ नाइन्टी सेवन और एसटी का एट्टी नाइन, ये कट ऑफ जाने की संभावना है। अब आप इस कट ऑफ में प्लस माइनस टू कर लीजिए, यानी कि one zero seven, one zero nine भी हो सकता है, वन जीरो फाइव भी हो सकता है। ये प्लस माइनस टू जब करेंगे तो ये वन जीरो नाइन और वन जीरो फाइव होगा। इसी तरह एक सौ एक कितना हो जाएगा, एक सौ तीन और नाइन्टी एट हो जाएगा। नाइन्टी सेवन कितना होगा, नाइन्टी नाइन एंड नाइन्टी फाइव।
इसी तरह का एसटी का जो 89 कट ऑफ है ये हो जाएगा 91 और 87 के बीच में जाएगा कट ऑफ। तो दोस्तों अब ये कट ऑफ इतना कम क्यों मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, उसका रीज़न है कि बाकी और भी लोग बता रहे हैं कि कट ऑफ ज़्यादा जाएगा। कट ऑफ कम इसलिए जाएगा क्योंकि ये तो पहली बात तो ये देखिए री एग्ज़ाम हुआ है। री एग्ज़ाम होने के बाद जो है इसमें कैंडिडेट कम अपियर हुए हैं। पहले जो कैंडिडेट हुए थे ज़्यादा अपियर हुए थे और री एग्ज़ाम में कैंडिडेट कम अपियर हुए हैं। दूसरा दूसरा बड़ा रीज़न है कंप्यूटर। जो कंप्यूटर का पेपर था वो इतना इजी पेपर नहीं था और इस पेपर के को क्वालिफाई बहुत सारे लोग नहीं कर पाएंगे, जिनका जो चार सब्जेक्ट हैं हिंदी, इंग्लिश, रीजनिंग, ये जो जीके, ये चार सब्जेक्ट थे, इसमें तो इनका मान लीजिए अच्छा स्कोर कर रहे हैं, 150 स्कोर भी इसमें कर रहे हैं चारों सब्जेक्ट में। और उसके बाद ये कंप्यूटर में जो 20 नंबर क्वालिफाइंग थे वहाँ पर ये 19 पा जा रहे हैं, 18 पा जा रहे हैं, तो ये क्वालिफाई नहीं होंगे। जो क्वालिफाई नहीं होंगे तो मेरिट से अपने आप ऑटोमेटिक बाहर हो जाएंगे, इसलिए मेरिट कम जाएगी। तो दोस्तों ये जो है मेरिट का अनुमान है, ये इसीलिए जो है काफ़ी कम मेरे हिसाब से जा रहा है, क्योंकि सर्वे का मैंने देखा है उसमें यही बताया गया है कि जो मेरिट जो है निकल के आ रहा लोगों का कि लोगों ने लगभग लगभग इतना ही स्कोर किया है और ये पाँच गुना लोगों को बुला रहे हैं। तो टोटल कितने मैं बता चुका हूँ आपको, ग्यारह हज़ार चार सौ अस्सी लोगों को बुलाया जाएगा और ग्यारह हज़ार चार सौ अस्सी कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट देंगे। टाइपिंग टेस्ट की आप प्रैक्टिस अच्छे से कर लीजिए, क्योंकि हिंदी टाइपिंग मांगी गई, हिंदी टाइपिंग में टाइम लगता है। तो जो हिंदी टाइपिंग इतनी आसान नहीं होती कि आप एक डेढ़ महीने में उसको सीख सकें। जो पहले से प्रैक्टिस कर रहे होंगे, जो पहले सीख रहे होंगे, वो टाइपिंग, हिंदी टाइपिंग अच्छी तरह से कर सकते हैं। लेकिन जिनको अभी सीखना है, जिनको अभी स्टार्ट करना है, उनके लिए थोड़ा मुश्किल होगा। और इसके जो इंग्लिश टाइपिंग वो thirty five minute, thirty five word per minute मांगा गया है। और दोनों टाइपिंग के लिए आपको केवल पाँच मिनट का टाइम मिलेगा। उसी पाँच मिनट में आपको अपनी उंगलियों से जो टाइप करना है वही आपकी नौकरी के लिए जिम्मेदार होंगे। अगर आप सही टाइपिंग करते हैं, स्पीड में करते हैं, तो आपको जॉब मिल जाएगी। और अगर आप टाइपिंग में मिस्टेक करते हैं या स्पीड नहीं मेंटेन कर पाते हैं तो आपको जॉब नहीं मिल पाएगी रिटर्न क्वालिफाई करने के बाद भी, क्योंकि इस जॉब का प्रोफाइल ही यही है। देखिए जॉब, देखिए जॉब का प्रोफाइल क्या है, आशुलिपिक की जॉब है ये, आशुलिपिक की जॉब है, कार्यालय सहायक श्रेणी की जॉब है। इसमें आपको लेटर टाइप करना होगा, लेटर टाइपिंग होती है और बहुत सारे डॉक्यूमेंट टाइप करने होते हैं। हिंदी में भी टाइप करना होता है, इंग्लिश में टाइप करना होता है, ऑफिस का मेमो टाइप करना होता है, ऑफिशियल लेटर, सरकारी अर्ध सरकारी लेटर आपको टाइप करने होते हैं, आदेश टाइप करने होते हैं। तो इस तरह की टाइपिंग करनी होती है आपको, तो इसलिए इसमें स्पीड मांगी जाती है, टाइपिंग स्पीड। तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो जो मैंने UPPCL Office assistant के कट ऑफ के लिए बताया था, बनाया था। और दोस्तों ये वीडियो आपको अगर पसंद आया हो तो आप बिल्कुल अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए। और अगर आपका कोई सुझाव या कोई चीज़ आपको समझ ना आ पाई है या कुछ आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। लेकिन कमेंट करने से दोस्तों पहले दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस भर्ती से संबंधित और भी जो जानकारी हमको मिलेगी वो हम बहुत ही जल्द आपके पास लेकर आएंगे। जैसे ही टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, रिजल्ट निकलेगा या फिर ज्वाइनिंग होगी, वो सारी न्यूज़ हम आपके लिए लेकर आएंगे। और वो न्यूज़ आपको मिल सके, वीडियो आपको मिल सके, उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना है। तो दोस्तों धन्यवाद, अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी आपसे।